पागल कुट्टा काटने से सेक्स से कितने महीने तक दूर रहना है? कुछ आद्मियों को पागला कुट्टा उसे को बोलते हैं रेबिड डॉग रेबिड डॉग काटने से रेबिस की बीमारी आएगी एक बार रेबिस बीमारी के जो साइन्स सिंट्रस रावर पर होते हैं उसको सेन परसंट मुच्चू होती है सिंट परसंट रेबिड डॉग से बाइट काटने से क्या कान है? तुरंथ एंटी रेबिस वैक्सीन इंजेक्शन लेना है पांच इंजेक्शन ले रहे हैं आज एक लेना, तीन इन के लेना, साथ दिन के लेना, चौदे दिन के लेना, तीस दिन के लेना, तीस दिन के लेना, पांच इंजेक्शन ये इंजेक्शन लेने से ही उसको पगले कुते के काटने से उसको प्रोटक्शन होता है, रच्छन ह इसे रेखी डॉब पगला कुत्ता है, अमको सबते हैं पगला कुत्ता है? क्या है? कैसा होता है? क्या हुसका बह्यर कैसा है? हम समझे? कई लोगों को रेबी डाग, फागला कुत्ता काटने के बारे में कई प्रकार के भई हैं, कई प्रकार संकोच हैं, कई प्रकार के भावना हैं, कुछ लोग समते हैं, फागला कुत्ता काटने से, इंजिश लेने के अलावा, छे महीने तक सेक्स मत भाग लेना, सेक्स से दूर छे महीना ऐसा समते हैं लेकिन यह बात तीक नहीं पगला कुट्टा रेविड डाव रेविस वालिक पुट्टा काटने से केवल एंटी रेविस वैक्सिन एयर वी इंजेक्शन एंटी रेविस वैक्सिन इंजिश लेना ही काफी है मैं बहला आज एक तीन दिन को साथ दिन को सौदैन को तिस दिन पांच इंजिश वा गया चाहे तो नबे जन को नाइटी देश और एक इंजेश दे सकते हैं आफ्टर नाइटी देश लेकिन छे पांच इंजिश काफी है वोतना ही, उससे बढ़कर किसी प्रकार के प्रकाशन है, सब कुछ कह सकते हैं, कुछ यह बतका ना, वो मत का ना, अधान मिर्टर बतका ना, ऐसा बोलते हैं, कुछ भी नहीं, कैवल इंजेक्शन इंजेश्टन ही लेना है, सेक्स से भी दूर रहने की जुरूत नहीं, कुछ जरूर पांच इंजेक्शिन्स लेना, एक मेन में पांच इंजेक्शिन्स हो जाएगा, इसके अलावा किसी परकार के निशिद रहें, चाहे जो कुछ हो, खाओ, चाहे जो कुछ करना हो, खरो, शेक्सम भागना है ता वसी दिन, जिस दिन रेविट डाग उसको काटा, उस दिनी सेक्श में बगलो, कुछ भी नहीं होगा, सेक्स से कोई भी समझ नहीं, सेक्स से दूर आने की जरूरत नहीं है, लेकिन इंजेक्शिन्स तो जरूर लेना, इंजेक्शिन्स तो जरूर लेना, जब बेमारी आएगी, बुच्च्ची ही उसका है, और कुछ नहीं, उस तो इन्जेक्शन जरूर लेना, एंटी रिसेक्शन, लेने से सब टीक हो जाएगा, और सेक्स से दूराने की जरूर नहीं. को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे हुए घंटे के निशान पर दबाईए.